What's up my lovely friends, hope you guys are doing fantastic today. So दोस्तों आज के वीडियो में मैं Filmora ऐप को यूज़ करके आपको ये सारे Trending इफेक्ट बनाना सिखाऊंगा। बोले तो हम सीखेंगे कि इन इफेक्ट्स को अचीव करने के लिए आपको वीडियो कैसे शूट करनी है और फिर उसको Filmora में एडिट कैसे करना है, कौन-कौन से इफेक्ट्स लगाने हैं। I am sure आपको Filmora पता होगा यार, Filmora बहुत ही पॉपुलर एडिटिंग ऐप है, बट जस्ट इन केस अगर आपको नहीं पता है तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे हिस्ट्री दे देता हूँ कि Filmora एक बिगिनर फ्रेंडली एडिटिंग ऐप है, video editing ऐप। तो अगर आप एक नए कंटेंट क्रिएटर हैं, आपने अभी अभी कंटेंट बनाना शुरू किया है लेकिन आपको एडिटिंग नहीं आती और आप एडिटिंग में टाइम बर्बाद भी नहीं करना चाहते, आप कंटेंट में टाइम बर्बाद फोकस करना चाहते हैं, बर्बाद नहीं, <laughs> तो Filmora आपकी बहुत जान बचा सकती है, क्योंकि Filmora में बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं, बहुत सारे इफेक्ट्स हैं, cinematic effect, colour grading, LUTs what सब आप लगा सकते हैं। और इसकी सबसे बढ़िया बात यह है कि उन सारे इफेक्ट्स को अपनी क्लिप में लगाने के लिए आपको कोई सीखने की ज़रूरत नहीं है या बहुत ज़्यादा बड़ा लर्निंग कर्व नहीं है। एक दो बटन क्लिक करके ही वो इफेक्ट आपकी वीडियो में लग जाएंगे। तो अभी Filmora चेक करिए, इसका सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां पे आके चेक कर सकते हैं। आज की वीडियो भी Filmora द्वारा ही स्पॉन्सर करी गई है। और हाँ, मैंने Filmora में पीछे भी कई वीडियोस बनाई हैं, तो अगर आप वो देखने में इच्छुक है तो मैं यहाँ पे लिंक डाल दूंगा, आप जाके उन वीडियो को चेक कर सकते हैं। समय की बर्बादी किए हुए बिना हम आगे बढ़ते हैं अपनी वीडियो में और जानते हैं कि ये जो मैंने इफेक्ट दिखाए हैं इनको एक एक करके कैसे बनाना है, कैसे शूट करना है और कैसे एडिट करना है। Let's go.
तो दोस्तों फर्स्ट इफेक्ट के लिए मैंने एक नॉर्मल सा हाइपर लैप्स शूट किया है, बेसिकली टाइम लैप्स से शूट किया है। तो उसके लिए मैं अपने स्मार्टफोन के जो कैमरा है उसका जो टाइम लैप्स मोड है उसको ऑन कर लिया है और फिर हल्के हल्के अपने सब्जेक्ट की तरफ मूव किया है। बस मैंने यहाँ पे ध्यान ये रखा है कि ये जो आप एक चौकोर सा देख रहे हैं, मैंने इसको फोकस में रखा है थ्रू आउट my shooting, बस इतना ही ध्यान रखना है। और ये एक छोटा सा टाइम लैप्स मैंने शूट करा है। फिर इसके बाद हम इसको Filmora में ले आए हैं। ये देखिए मैंने मीडिया में इंपोर्ट कर लिया और फिर इसको टाइमलाइन पे ले आया हूँ। एक बार जब ये टाइमलाइन पे आ जाएगा तो इसको ट्रिम करके मैं अपनी हिसाब से शॉर्ट कर लूँगा। मेरे को जितनी क्लिप की ज़रूरत है मैं उतनी रखूँगा, सारी नहीं रखूँगा। तो बेसिकली हम यहाँ पे कट लगाएंगे या फिर इसको ट्रिम करके छोटा कर लेंगे। तो ये हमारी फाइनल क्लिप हो गई जिस पे मैं काम करूँगा। अब सबसे पहला काम तो मैं ये करूँगा कि इस क्लिप को एक डुप्लीकेट बनाऊंगा, मतलब कॉपी करके एक और इसकी कॉपी क्रिएट करूंगा। तो हम ऑप्शन बटन या ऑल्ट बटन दबा के जब ऊपर ड्रैग करते हैं तो उस क्लिप की कॉपी क्रिएट हो जाती है। उसके बाद हम इस क्लिप को सिलेक्ट करेंगे और अंदर सेटिंग्स में जाएंगे, ये वाले आइकन को दबाएंगे और यहाँ पे जाके जब आप AI टूल्स के अंदर आएंगे तो यहाँ पे आपको एक स्मार्ट कटआउट का ऑप्शन मिलेगा। इस पर आप क्लिक करेंगे और ये आपको अंदर ले आएगा। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको ये एक ब्रश सा है टूल, इसको मैजिकली आपको अपने सब्जेक्ट के ऊपर चला देना है। तो मैं ये बीच का जो खंभा है इस पूरे खंभे पे ये टूल चला दूंगा, आ, आसान रहेगा। और ये हैंड टूल से आप अपनी स्क्रीन को कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। अगर आपको बड़ी उस पर काम करना है तो आप ऐसे इसका परसेंटेज बढ़ा के हैंड टूल से अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं।
फिलहाल अभी मैं क्या करूँगा कि अभी मैं इसको इस तरीके से पूरे खंभे को सिलेक्ट कर लूँगा। ये देखिए ये पूरा खंभा सिलेक्ट हो गया। मेरे को पूरा खंभा नहीं चाहिए, मेरे को वो जो बीच का एक चौकोर सा स्लेट है जिस पे कुछ लिखी हुई है राइटिंग, मेरे को उसको मास्क करना है। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक इरेजर टूल है, आप इसको सिलेक्ट करेंगे और धीरे धीरे करके वो पार्ट जो आपको नहीं चाहिए उसको इरेज करना शुरू करेंगे। जब एक बार आपका ये पूरा इरेज हो जाएगा तो आप इसको एक बार बड़ा करके ध्यान से इस पर देखिएगा कि कहीं पे कोई चीज़ छूट तो नहीं गई। जैसे कि मेरे देखिए टॉप का पार्ट छूट गया था। और फिर एक बार इसको जूम इन करके भी देखना होता है कि कहीं पे कोई ऐसा पार्ट तो नहीं है अनवांटेड। जैसे कि ये देखिए साइड में एक छोटा सा डॉट छूट गया है जो अभी हमको दिख नहीं रहा था ऐसे। तो एक बार जब ये हो गया, आपका सब कुछ सेट हो गया, तो आप इसको अपना नॉर्मल व्यू में वापस आ जाएंगे और ये जो ऊपर ग्रीन कलर का आइकन है इसको दबा देंगे और ये आपका देखिए ट्रैक हो गया पूरा। फिर हम ओके करके बाहर आ जाएंगे और अब ये हमारा मास्क हो गया। अभी तो देखने में आपको नॉर्मल लग रहा है, लेकिन अगर मैं इसको बंद करूँगा, इस नीचे की क्लिप को इनेबल डिसेबल करूँगा तो आपको दिख जाएगा कि ऊपर सिर्फ विंडो दिखाई दे रहा है, which means कि हमारा वो पार्ट मास्क हो गया जो हमको करना था। <clears throat> अब नेक्स्ट स्टेप में हम अपनी नीचे की जो ओरिजिनल क्लिप है उसको कॉपी करेंगे और ऊपर के मास्क वाली क्लिप को भी कॉपी करके इन दोनों की एक कॉपी बना लेंगे। और वो ऐसा इसलिए करेंगे कि अब हम इन दोनों की स्पीड को रिवर्स करेंगे। तो आप पहले ओरिजिनल क्लिप को सिलेक्ट करेंगे, स्पीड में जाएंगे और नीचे सबसे लास्ट में रिवर्स का ऑप्शन आ रहा है, आप उस पर क्लिक कर देंगे तो ये रिवर्स उल्टा चलेगी क्लिप। ऐसे ही ऊपर वाली ये जो मास्क वाली क्लिप है उसको भी हम रिवर्स कर लेंगे। तो अब ये है आपकी क्लिप। अगर आप दोनों क्लिप को एक साथ चलाएंगे तो आपको दिखेगा कि ये पूरी मतलब पहले आगे जाएगी फिर पीछे आएगी। ये देखिए आगे गई और अब ये वापस आ गई। तो ये आपका पूरा एक कॉम्पोजिशन बन गया है। अब हम काम करते हैं इफ़ेक्ट पे। तो हम अपनी मास्क वाली क्लिप सेलेक्ट करेंगे और इफ़ेक्ट्स में जाएंगे। यहाँ पे मैंने कुछ इफ़ेक्ट ऑलरेडी सिलेक्ट करके रखे हुए हैं। ये जैसे कि ये एक वी एच एस इफ़ेक्ट है। यहाँ पे दोस्तों दो प्रकार के इफ़ेक्ट हैं। एक इफ़ेक्ट तो ऐसे हैं जो लेयर्स में आते हैं। तो जैसे कि अगर ये वाला जो इफ़ेक्ट है, अगर मैं इसको ड्रैग करूँगा तो ये थोड़ी जगह बनानी पड़ेगी मेरे को। ये देखिए ये लेयर में आया है। हमको ये इफ़ेक्ट नहीं चाहिए क्योंकि ये इफ़ेक्ट हमारे लिए काम का फ़िलहाल इस जो हम अभी जो कॉम्पोजिशन हम बना रहे हैं इसमें ये इफ़ेक्ट काम का नहीं है। हमको ऐसा इफ़ेक्ट चाहिए जो डायरेक्टली क्लिप में लग जाए बल्कि लेयर पे ना आए। तो वैसा इफेक्ट मैंने ऑलरेडी एक ढूंढ के रखा है। ये जो वी एच एस वाला इफेक्ट है ये डायरेक्ट क्लिप में लगता है, ये लेयर में नहीं आता। तो इसको मैं ड्रैग करके क्लिप पे ले आऊँगा। ये देखिए ये क्लिप पे आ गया। और अगर आप देखेंगे ध्यान से तो वो देखिए हमारा जो मास्क वाला पार्ट है वो देखिए वहाँ पे ऐसा लग रहा है कि किसी एल ई डी टी वी का स्क्रीन लगा दिया गया है। फिर सेम इफेक्ट हम दूसरी क्लिप पे भी ड्रैग कर लेंगे। अब हमको क्या करना है कि हमको ये इफेक्ट पूरी क्लिप पे नहीं चलाना, पूरी क्लिप पे चलाएंगे तो मज़ा नहीं आएगा। तो हम क्या करेंगे कि ऊपर की जो मास्क वाली क्लिप है उसको ट्रिम करेंगे। तो अब क्या होगा, अब अगर आप इस क्लिप को शुरू से चलाएंगे तो पहले नॉर्मल चलेगी, फिर एकदम आएगी और फिर मतलब जैसे ग्लिच इफेक्ट होता है ना, ठीक उसी तरीके से ये काम करेगा।
नेक्स्ट हम इसमें थोड़ा सा कलर ग्रेड कर लेंगे इफेक्ट के थोड़े कलर्स के साथ खेलने के लिए। तो यहाँ पे जाके कलर टैब में जाके आप बेसिकली आपके पास यहाँ पे एच एस एल का ऑप्शन है, आप ये भी कर सकते हैं, और या फिर आप बेसिक टूल्स के अंदर जाके आप थोड़ा एक्सपोजर, कंट्रास्ट, ठीक है, वाइब्रेंसी को बढ़ा के और थोड़ा सा आप चाहे तो वाइट बैलेंस के साथ प्ले कर सकते हैं और आपको जैसा इफेक्ट चाहिए वैसा इफेक्ट शायद मिल जाएगा। और एक बार कलर डाल कर लिया तो बस फिर आपके इफेक्ट एकदम गुड है। अब इसमें सिर्फ एक ही चीज़ मिसिंग है, वो है साउंड इफेक्ट, क्योंकि साउंड इफेक्ट के बिना यार कुछ मज़ा ही नहीं आता। तो उसके लिए हम यहाँ पे ऑडियो में जाएंगे और ऑडियो में बहुत सारे हमारे पास साउंड इफेक्ट है, लेकिन हम अभी हम म्यूज़िक वाले पार्ट में, हम साउंड इफेक्ट वाले पार्ट में जाएंगे। और यहाँ पे मेरे को ग्लिच साउंड चाहिए। अब देखिए यहाँ पे टीवी ग्लिच आ रहा है, दो प्रकार के टीवी ग्लिच हैं, एक नीचे डिजिटल ग्लिच है। तो इसके लिए हम अभी फ़िलहाल फर्स्ट क्लिप पे हम ये वाला ग्लिच साउंड लगाएंगे और सेकंड क्लिप पे हम दूसरा वाला, ये जो डिजिटल आपका जो ग्लिच है, ये वाला हम साउंड लगा लेंगे सेकंड क्लिप पे। अब आते हैं नेक्स्ट इफेक्ट पे। ये है ओरिजिनल क्लिप और ये है इसकी एडिटेड क्लिप। तो ये सिंपल सेटअप है दोस्तों, मैंने अपनी बेटी को यूज़ करा है, एक टॉप लाइट लगी है, एक बैक लाइट लगी है, बट आपके ऊपर आप जो चाहे वैसे जैसे लगा सकते हैं। आ, ये क्लिप स्लो मोशन शूट करी है मैंने वन ट्वेंटी पी पे, तो मैंने क्लिप को यहाँ पे ले आऊँगा। अब यहाँ पे दिखा रहा है देखिए कि ये हंड्रेड एफ पी एस की क्लिप है, तो मैं इसको ट्वेंटी फाइव जो प्रोजेक्ट सेटिंग है वही रहने दूँगा ताकि मैं इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर पाऊँ। अब यहाँ पे पहले हम इस क्लिप, क्लिप को ट्रिम कर लेंगे जहाँ तक मेरे को चाहिए, क्योंकि ये वैसे भी स्लो मोशन के क्लिप है, तो मैं अभी इसको जब स्लो करूँगा तो ये और लंबी हो जाएगी। तो बेसिकली मेरे को क्लिप सिर्फ यहीं तक चाहिए। और अब मैं अंदर स्पीड कंट्रोल में जाऊँगा यहाँ पे, और यहाँ पे इसको पॉइंट ट्वेंटी फाइव इतना कर लूँगा। आप देखिए कितनी लंबी हो गई है क्लिप, और ये देखिए स्लो मोशन होने के बाद थोड़ी सी स्मूथ भी हो गई है। तो ये हो गई हमारी फाइनल क्लिप। इसको हम फर्दर ट्रिम कर लेंगे। अगर आपको लग रहा है कि बहुत लंबी क्लिप है, जैसे कि मेरे को लग रहा है कि ये बहुत लंबी क्लिप है, तो मैं इसको ट्रिम कर लूँगा। और ओह, मैंने प्रोजेक्ट सेव ही नहीं करा, मैं इसको सेव ही कर लेता हूँ। अब दोस्तों सबसे पहले हम करेंगे कलर ग्रेडिंग का काम। तो अपनी इस क्लिप पे कुछ भी करने से पहले पहले आप कलर ग्रेड कर लेंगे। आपको जिस भी प्रकार का कलर ग्रेड करना है। तो मैंने एक ये यहाँ पे बहुत सारे लट्स हैं इनके, मैंने एक ये सिलेक्ट करके रखा है जो इस क्लिप पे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है मेरे को, ब्लैक एंड वाइट है, तो मैं ये इस पर इम्प्लीमेंट कर दूंगा। और ये देखिए कुछ ऐसा सा आया है, मेरे को और कोई एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं इसकी एक कॉपी बना लूँगा जो सेम ही कॉपी है, जिसमें सारा ये कलर ग्रेडिंग वाले इफेक्ट रहेंगे। और अब हम इसको सिलेक्ट करके सेटिंग्स के अंदर जाके और यहाँ पे ऊपर वीडियो में जाएंगे तो ए आई टूल्स के अंदर हम फिर से स्मार्ट कटआउट को ऑन कर लेंगे और इस ग्रीन वाले बटन को दबा के इसको सिलेक्ट कर लेंगे।
अब यहाँ पे हमको मेरी सब्जेक्ट, मेरी बेटी, मैं इसको सिलेक्ट करूँगा ऐसे ग्रीन वो करके, और देखिए बहुत अच्छा एआई ने बहुत अच्छा सिलेक्शन करके दिया है। बस यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि एजेस को थोड़ा फेदर कर लेंगे, नहीं तो लाइन आ जाती है आपकी वीडियो पे। तो मैं इसको थोड़ा सा सॉफ्ट कर लूँगा इसके एजेस को। ये मेरे को इतना ठीक लग रहा है। और अगर आपको लग रहा है कि आपकी आ, सही से सिलेक्शन नहीं हुआ और कोई चीज़ मिसिंग है तो आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं ब्रश को, टूल को यूज़ करके। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे इसके थोड़े बाल बाहर निकल रहे हैं, तो मैं ब्रश ब्रश का रेडियस को छोटा करूँगा, इन बालों को सिलेक्ट करूँगा और ये बाल भी सिलेक्शन के अंदर आ जाएंगे। एक बार आप सिलेक्शन से जब सेटिस्फाइड हो जाएंगे तो इस ग्रीन बटन को दबा दीजिए और ये पूरा सिलेक्शन ट्रैक हो जाएगा आपका, और हम फिर इसको ओके कर देंगे। और अगर मैं नीचे की क्लिप को इनेबल डिसेबल करूँगा तो आपको दिख जाएगा कि ये मास्क हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि हम फिर से नीचे वाली क्लिप, जो ओरिजिनल क्लिप है जिसको हमने मास्क नहीं किया है, उसका ही एक कॉपी बनाएंगे। तो मैंने ऊपर वाली क्लिप को ऊपर सरका दिया है और बीच में जगह खाली कर दिया। मैं फिर से इसकी कॉपी बना रहा हूँ जो ओरिजिनल क्लिप है। अब दोबारा हम ऊपर वाली क्लिप को अभी डिसेबल कर देते हैं। फ़िलहाल हम ऊपर वाली क्लिप को डिसेबल कर देंगे और जो हमने एक और कॉपी बनाई है उसको सिलेक्ट करके स्मार्ट कटआउट में जाएंगे और इस बार हम पीछे की दीवारें सिलेक्ट करेंगे। कई बार क्या होता है कि इसको डिटेल नहीं मिलती तो ये एक बार में सिलेक्शन नहीं करेगी, तो आपको मल्टीपल ब्रश स्ट्रोक मारने पड़ेंगे और अगर ना हो तो आप मैनुअली जाके पेंट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे वही कर रहा हूँ। एक बार जब आपने सिलेक्शन से आप सेटिस्फाइड हो जाएंगे तो फिर आपको इसको भी फेदर करना पड़ेगा एजेस को, क्योंकि अदरवाइज़ बहुत ही हार्ड एजेस आएंगे लिख के। और अगर आपको कुछ डिलीट करना है पार्ट तो वो आप डिलीट करके उसको मास्क के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। तो बेसिकली ये मेरा मास्क रेडी हो गया। मैं इसके इसको हल्का सा फेदर करूंगा ताकि सॉफ्ट हो जाए, और जब एक बार ये मेरे को ठीक लगने लगेगा तो मैं बस ग्रीन बटन को दबाऊंगा और ये ट्रैक हो जाएगा मास्क मेरा। इसको हम ओके कर देंगे। तो ये हो गई हमारी तीन लेयर्स हो गई दोस्तों। मैं एक एक करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहली लेयर जो है वो फोरग्राउंड है, दूसरी लेयर पे बैकग्राउंड वॉल है, और जो तीसरी लेयर है वो हमारी ओरिजिनल लेयर है जिस पे हमने कोई मास्किंग नहीं करी है। अब यहीं पे सारा कमाल होना है दोस्तों। तो हम जो फोरग्राउंड है उसको हम ऊपर कर लेंगे और बीच में एक जगह खाली कर लेंगे एक एक्स्ट्रा लेयर लाने का, और इस जगह पे हम इफ़ेक्ट वाली लेयर लेके आएंगे, जो भी इफ़ेक्ट आप लगाना चाहते हैं अपनी वीडियो में। तो चलते हैं इफ़ेक्ट के अंदर। मैंने बहुत सारे इफ़ेक्ट ऑलरेडी सिलेक्ट करके रखे हुए हैं। आ, तो ये जो इफ़ेक्ट देख रहे हैं ना आप, ये ग्लिच इफ़ेक्ट, ये लेयर वाला इफ़ेक्ट है। तो हम इसकी लेयर को यहाँ पे लेके आएंगे बीच में। ये इफ़ेक्ट आ गया है हमारा लेयर के बीच में और ये कुछ ऐसा सा लुक दे रहा है। अब हमको पूरी वीडियो में ये इफेक्ट नहीं है, नहीं चाहिए। अगर हम पूरी वीडियो में चलाएंगे तो वो बात नहीं आएगी। तो हम बेसिकली इस इफ़ेक्ट और जो वीडियोस को है, जो ऊपर की वीडियो है, उनको ट्रिम करेंगे। तो मैंने पहले बैकग्राउंड वाली वीडियो ट्रिम कर ली, अब मैं इफेक्ट वाली वीडियो ट्रिम कर रहा हूँ, इसको थोड़ा एडजस्ट करता हूँ और अब फोरग्राउंड वाली वीडियो को भी ट्रिम कर लूँगा। तो अब ये इफेक्ट दोस्तों कुछ ऐसा लगेगा अगर मैं वीडियो में चलाऊँ तो। नॉर्मल वीडियो और ये आ गया इफेक्ट। और अब मैं इसको यहीं पे कट भी कर दूंगा, क्योंकि जो ग्लिच इफेक्ट होते हैं ये जितना छोटे ड्यूरेशन के लिए आते हैं उतना ही अच्छे लगते हैं। अगर कंटिन्यूस चलते रहेंगे तो उनका मज़ा ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों ये है फाइनल, इतना सा पोर्शन में हम ग्लिच डालेंगे। मैं आपको फिर से चला के दिखाता हूँ। ये देखिए ग्लिच आया और ये वीडियो वापस से नॉर्मल हो गई। ये थोड़ा सा म्यूज़िक वीडियो टाइप का इफेक्ट लग रहा है, ऐसे इफेक्ट हम म्यूज़िक वीडियोज़ में ज़्यादा यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे वी आर स्टिकर्स भी हैं बहुत सारे, तो मैं उसमें से एक स्टिकर उठा के और लगाऊंगा इस क्लिप पे आगे अगला इफेक्ट डालने के लिए। तो ये, ये मज़ेदार नहीं आ रहा, तो मैं दूसरा ट्राई करता हूँ कोई। आई थिंक ये वाला बेटर लगेगा शायद। यस, आई थिंक ये बेस्ट लग रहा है। तो हम इसको बस ख़त्म होने से पहले ही इस स्टिकर को भी बंद कर देंगे। सो, फिलहाल हमारे ये दो इफेक्ट हो गए दोस्तों और मस्त लग रहे हैं। अब इनमें एक ही चीज़ मिसिंग है, वो है music.
So that's it for today's videos guys. Hope आपको ये कंटेंट अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो या किसी भी प्रकार की मदद हुई हो तो प्लीज़ मेरी एक मदद जरूर करिएगा, लाइक के बटन को जरूर दबाइएगा यार। जब भी आप लाइक दबाते हो ना, यूट्यूब को नोटिस जाता है कि ये बंदा थोड़ी मेहनत कर रहा है, इसकी थोड़ी मदद करो। तो प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। और अगर अच्छा लग रहा है, ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है तो यार सब्सक्राइब भी कर लेना मेरे चैनल को। बाकी जल्दी ही मैं आपसे अगली वीडियो लेके मिलता हूँ। अगर आपका कोई सवाल हो तो इस वीडियो के नीचे कॉमेंट करिएगा, मैं जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। And that's it, I will see you soon, bye bye.